बाश्यारिव संस्कृतिली भाग का हमीशा प्रयास रहा है कि संस्कृतिक और सहित्तिक गतिवधियों खुद लगता हम आयुजित करते रहें तो इसी कड़ी में हम लोग इस्वर्ष जो यहां तीकली चरिटिबिल ट्रस्ट है उसके साथ मिलकर दृतिय मिमानसा बाल सहित्ते कुछ सब आयुजित कर रहे हैं पिछले साल भी जैसा को याद होगा कि हमने मार्च के महीने में पहला चिल्डर्न लिटर्चर फिस्ट्रिल आयुजित किया था इस बार उसकी सफलता होत रही थी इस बार हम भारा से मार्च के महीले में ही यह आयुजन कर रहे हैं और यह तीन दिन का आयुजन होगा बाइस मार्च से लेकर चौविस मार्च तक और इसमें हमारे बीच मुख्य जो अतिथी होंगी वो रूप एक इंडिया की बड़ी एमिनेंट चिल्डर्न राइटर हैं रुपापाई वो होंगी और साथी साथ कार्टुनिस्ट हैं उदेशंकर वो दोनों रुपस्तित रहेंगे रुपापाई जी मुख्य टितिती रूप पे और उदेशंकर जी बश्ष्ट अपतिती रूप पे और यह जो आपज़ जो यूट हैं बच्चे हैं उनके लिए पच्चिस वर्ष से कमाईू के और इसमें वारे विद्यालों के महाविद्यालों के और विष्व द्याले के भी और इस पे चार अलग अलग काटिगरीज होगी जिनमें ये प्रत्योगिताय आविजित की जाएंगी एक तो होगी पुस्तक समीक्षा हम आठ पुस्तकें जो हमारे हां हमाचल के राइटर्स की हैं उनकी समीक्षा बच्चों से परवाएंगी और परिचर्चाय होगी उसी उस पर प्रत्योग्दा होगी तीसरी होगी स्टोगन राइटिंग पर नारा लेखन पर और चौती होगी पोस्टर में ये जो चार काटिगरीज हैं इनमें बच्चे भांग लेंगे अभी भी हमने 18 मार्च तक इसकी अंतिप्दिधी है जो भी बच्चे भांग लेना चाहते हो कर सकते हैं इसके इलावा हर दिन दो संत्र होगे इस पूरे आहुजन में एक मौर्णिंग सेशन होगा दस बचे से तेड़ बचे तक और जिसमें ओपन माइक रीडिंग होगी तविधापार्ट होगा पुस्तक समेक्षा होगी चर्चा होगी और अंतर विद्याली इंटर स रखहतों कर में निगिए 청व ऑलाओ को पूरा Safe Queray रिसिपन कर दो स्विभी प्राइज़ तक और जो भी इसमें पाडिसिपैंट से हुगी उनकों प्रइज बी थे थेरे हैं इसमें टूर्ण बतिरुस Прाइज़ होगा इसमें इसमें तुटल्बथिस प्राइज होग उसके रावस सारे जो पार्टिसिपेंट्स होगे उनको हम टोकेज सोविनियर्स भी देंगे और साथी सत्थ सर्टिफिकेट्स भी देंगे तो यह जैसा मैंने कहा के जो हमारा कीखली चैरिटिबल ट्रस्ट है उसके सहयों से हम यह कर रहे हैं और मेरा जविदन यही रहेगा क जो स्कूलों के बच्चे हैं और जो कॉलिजेज के बच्चे हैं वो इसमें जरूर भाग ले हमारा प्रयास इस लिक्रच्चर फेस्किवल को करने का यही है कि बच्चों में अधिक से अधिक पढ़ने की और क्रियेटिव राइटिंग की एक अधत अधत लोग डाल सकें बच्चों को क्रेटिव एक्स्प्रेशन के लिए भी हम एक खुला मंच दे यह एक इसका उदेश्य है उन्हें बोलने का मौका दिया जाए और साथ-साथ जैसे हमारी राइटर्स आ रहे हैं वो भी इंसे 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 इत्राइक्ट करेंगे बच्चों से और संवाद होगा और बुक्स इंको दी जाएंगी तो यह एक बच्चों के लिए अच्छा बहुल रहेगा उन में राइटिंग के प्रती एक हैबट को डेवलेट करना उनकी आदत बन जाए वो उसमें रुचील है यह इसके बातिम से हम और वारा फोकुस जैसा मैंने कहाँ इसलिए हम चाहते हैं कि जो आने वाली पीड़ी है वो साहित्य के प्रती पढ़ने के प्रती निखने के प्रती उसके रुची बारे है